Hello students, I hope आप सभी बढ़िया होंगे। इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं CUET 2023 exam hall में आपको कौन से आइटम कैरी करने हैं। यहां पर मैं आपको 10 ऐसी चीजें बताऊंगा जो आपको अपने CUET 2023 exam hall में लेकर जाना है और उनका आपको ध्यान रखना है। यहां पर जो आपको पहली चीज लेकर जाना है अपने एग्जाम हॉल में वो है आपकी पर्सनल ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल। दूसरी आपकी जो चीज आती है वो है पर्सनल हैंड सैनिटाइजर आपको लेके जाना है। बाल पॉइंट पेन ट्रांसपेरेंट आपके पास होनी चाहिए। देखिए पेन आपको एग्जाम हॉल में भी मिल सकती है, लेकिन आप लोग पेन जरूर लेकर जाएं। जैसा कि पिछली बार हुआ था, कुछ सेंटर पर आपको एग्जाम हॉल में मिली थी पेन और कुछ जगहों पर पेन नहीं मिली थी, तो इसका आपको ध्यान रखना है कि आपको पेन लेके जाना है, बिल्कुल मत भूलना ये चीज। तीसरा जो अपना पॉइंट आता है, तीसरा हो गया अपना पेन हो गई, अब चौथा पॉइंट आता है admit card, जो कि आपको लेके ही जाना होता है। ये तो आपको पता है कि आपको अपना admit card निकालना है, उसको लेकर जाना है। साथ में आपके पास दो एडिशनल फोटोग्राफ होनी चाहिए, वैलिड आपके पास ओरिजिनल आईडी प्रूफ होना चाहिए। वो ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है, वो आपका आधार कार्ड हो सकता है, पैन कार्ड हो सकता है। आपको ओरिजिनल लेकर जाना है, फोटोकॉपी नहीं, ओरिजिनल आपको लेके जाना है। उसके साथ ही आपको पीडब्ल्यूबीडी सर्टिफिकेट अपना ले जाना है, जो भी विकलांगता है, यानी कि जिनके पास भी कोई भी फिजिकल डिसेबिलिटी है उनको ले जाना होगा अपना सर्टिफिकेट। उनको वहां पर एक्स्ट्रा टाइम भी मिलता है एग्जाम हॉल में, तो उसके लिए क्या करना होगा, उसके लिए आपको अपना सर्टिफिकेट ले जाना होगा, तभी आपको उन सुविधाओं का लाभ मिल पाएगा। फिर अपना जो यहाँ पर आठवां पॉइंट आता है वो है कि आप लोग क्या पहनेंगे, आपका dress code क्या होना चाहिए। तो सात चीजें हो गई जो आपको लेके जाना है। अब जो आठवीं बात आती है वो अपनी आती है dress code को लेकर। ड्रेस कोड आपको पैंट शर्ट आप लोग पहनकर जा सकते हैं या फिर आप टी शर्ट पहनकर जा सकते हैं, लेकिन आप लोग इस चीज का ध्यान रखें कि बहुत ज्यादा रंग बिरंगे आप लोग कपड़ों का उपयोग ना करें। साथ में बहुत बड़ी बटन ना हो, आपके कपड़े जो भी आप पहनकर जा रहे हैं उसमें बड़ी बटन ना हो, साइज ना हो उसका बहुत बड़ा, इसका आप ध्यान रखेंगे। मैं तो आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप लोग टी शर्ट में जाएं, आप लोग शर्ट का इस्तेमाल ना करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। बाकी पहनकर आप जा सकते हैं, वहां पर ऐसा कुछ होने वाला नहीं है आपके साथ, ठीक है। और जीन्स भी आप पहन सकते हैं, बस इतना ध्यान रखें कि बड़ी बटन ना हो उन चीज़ों में जो आप पहनकर जा रहे हैं। साथ में आपको क्या करना होगा, आप यहाँ पर स्लीपर्स ट्राई कर सकते हैं, बाकी शू भी आप पहनकर जा सकते हैं, उसके लिए कोई भी आपको रोक टोक वहां पर नहीं होगी। आप तो दसवीं चीज आती है, वो सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि आप एग्जाम हॉल में जा रहे हैं, आपके पास सारे आइटम भी हैं, सब कुछ है, अस्त्र शस्त्र तैयार है, सब कुछ आपको पता है कि एग्जाम में क्या है, सिलेबस भी कंप्लीट है, नहीं कंप्लीट है, 50% पढ़ा है, 60% पढ़ा है, 70% पढ़ा है, 40% पढ़ा है, कुछ भी पढ़ा है, बस पढ़ा है। तो स्टूडेंट उसके साथ आपके पास आपका कॉन्फिडेंस होना चाहिए, ये होना चाहिए एग्जाम के दौरान आपके अंदर ये होना चाहिए, यहाँ जो हूं मैं हूं, जो लिखूंगा मैं लिखूंगा और सही लिखूंगा, जो करूंगा मैं ही सही करूंगा। इस ये ख्याल आपके दिमाग में हमेशा होना चाहिए। आपके पास आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत ज़्यादा हाई होना चाहिए यहाँ पर। लेकिन कॉन्फिडेंस हो, फिर उसके साथ ही आपके पास ओवर कॉन्फिडेंस ना हो कि आपको ऐसा लगे मुझे तो सब आता है। आप लोग क्या कर रहे हैं कि आप ऑप्शन ही नहीं पढ़ रहे हैं अच्छे तरीके से, आप क्वेश्चन पढ़ा, पहला लगा कि पहला सही है तो मैं पहला टिक करके आ जाता हूँ, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आपके पास आपका कॉन्फिडेंस ये जरूर होना चाहिए कि मैं सब कुछ करके आऊँगा, सही करके आऊँगा, अब जो मैंने पढ़ा है उसी में से ही पूछा जाएगा, कोई भी स्ट्रेस आपके साथ नहीं होना चाहिए स्टूडेंट। आप बेहतर करके आएंगे। बेस्ट ऑफ लक आपको आपके एग्जाम के लिए। Thank you, love you all. कोई भी आपका सवाल है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप पूछ सकते हैं, मुझसे इंस्टाग्राम पर आप पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank.